Aaj Suniye हिंदी की प्रसिद्ध लेखिका डाॅ.कृष्णलता सिंह की लिखी हुई कहानी वापस लौटी औरत। डाॅ.कृष्णलता सिंह जी की कहानियों की विशेषता है कि वो जीवन से जुड़ी हुई कहानियाँ होती हैं, साथ ही स्त्रियों से वाबस्ता होती हैं। प्रस्तुत है कहानी मेरी ज़बानी। मैं हूँ सीमा सिंह। भगवती प्रसाद चौबे की गठी हुई कदकाठी, गौर वर्ण, माथे पर सफ़ेद चंदन के मध्य अष्टराग का टीका, कुर्ते के अंदर से झांकती सोने में पिरोई रुद्राक्ष के छोटे मनकों की माला, तर्जनी में पुखराज और अनामिका में माणिक्य की अंगूठियाँ, कंधे पर दूधिया रंग का दुशाला और चेहरे पर अभिजात्य मुस्कुराहट ने उनके व्यक्तित्व को भव्यता अवश्य प्रदान की थी, लेकिन उनका असली चेहरा एक मंजे हुए राजनीतिक खिलाड़ी का था। इस दंगल के सभी तरह के दांव पेच और उठक बैठक से वे वाकिफ थे। अपनी अदम्य महत्वाकांक्षा के कारण उन्होंने ग्राम प्रधान से लेकर सांसद तक का सफ़र सफलतापूर्वक तय किया था। जीतना उनकी फितरत में शामिल था। उसकी कोई भी कीमत चुकाने में उन्हें कोई गुरेज नहीं था। अभी तक उन्हें केंद्रीय मंत्रिमंडल में स्थान नहीं मिला था, इसका उन्हें मलाल जरूर था, लेकिन कोशिश पूरी की थी उसे हासिल करने की। इस बार भी तिलकपुर की सीट के लिए टिकट उन्हें ही मिला। हालांकि पार्टी के दूसरे कद्दावर नेता हुकुम सिंह ने इस सीट को पाने के लिए चौबे जी के रास्ते में खूब खाइयाँ खोदी, हर तीसरे दिन दिल्ली का रास्ता नापा, लेकिन चूंकि रेस में जिताऊ घोड़े पर ही दांव लगाया जाता है, पार्टी ने तीसरी बार भी उन पर विश्वास किया, जिससे वो मन ही मन गदगद थे, परंतु बाहर उन्होंने जाहिर नहीं किया। टिकट मिलते ही पार्टी के कार्यकर्ता अंधाधुंध प्रचार कार्य में जुट गए। चौबे जी अपनी प्रचार मंडली के खाने पीने ठहरने की व्यवस्था चाक चौबंद रखते हैं। विशुद्ध शाकाहारी होते हुए भी कार्यकर्ताओं के लिए मांस मदिरा का पूरा प्रबंध कोठी के पिछवाड़े था। उसकी अहमियत वो अच्छी तरह जानते थे। हर तरफ उनकी चौकन्नी नज़र सतर्क और सावधान थी। आज भी उनकी दो जनसभाएं थीं। खचाखच पंडाल भरा था। भाषण सुनने के लिए खूब भीड़ उमड़ी पड़ी थी। भीड़ का विस्तार देखकर मन में संतोष हुआ। विश्वास जागा कि भीड़ वोटों में जरूर बदलेगी। इन पाँच सालों में जनता भूल चुकी होगी कि पिछले चुनावी भाषण में उन्होंने कौन-कौन से वायदे किए थे और कितने वायदे पूरे किए। जनता की स्मृति लोप का लाभ उठाकर इस समय की समस्याओं पर फोकस करने का जाल वो बिछा चुके थे। कल शाम को उन्हें रेलवे फाटक और नहर पार वाली झुग्गी झोपड़ियों के पास जनसभा करनी है। उनको लुभाने का काम वो अपने सुपुत्र को पहले ही सौंप चुके थे। फिर भी कार्य की पूर्णता की जानकारी लेने के लिए पूछा, अरे राघव, बस्तियों में कंबल और साड़ियाँ वगैरह बांटने का काम पूरा हो गया?
राघव ने धीमे स्वर में कहा, नहीं पापा। चौबे जी नहीं सुनने के आदि नहीं थे। इतनी बड़ी लापरवाही से वो मनी मन फनफनाए। इन कमबख्त बच्चों को चींटी का मुंह पैराऊं लगता है, लेकिन प्रकट में सारा गुस्सा पी गए। इस समय सबको साथ कर चलना है ये सोचकर बिना चेहरे पर कोई विकार लाए कहा, तुम सबको शायद इस काम की अहमियत मालूम नहीं है। फिर थोड़ा रुककर मुस्कुरा कर बोले, अरे जब बड़े बड़े फूलों की छापे वाली साड़ियाँ फटी पुरानी साड़ी पहनने वाली औरतें अपने तन से लगाकर शीशे में देखेंगी तो उनका मन झूम कर कहेगा, अब की बार फिर चौबे जी। कंबल की गर्मी में मीठी नींद सोने वाले प्रत्येक गरीब की नींद में चौबे जी होंगे। तुम घोघा बसंत इन भिखमंगों की मनस्थिति को नहीं समझते हो, पर कल मेरी जनसभा से पहले ही काम जरूर हर हाल में हो जाना चाहिए। राघव ने जगंधर की तरफ देखकर मिमियाते स्वर में कहा, पापा विश्वास ना हो तो जगंधर भाई से पूछ लो। हम साड़ी कंबल बांटने गए थे, लेकिन वो सब ततैया की तरह हमसे चिपट पड़े और सब एक स्वर में बोले, साड़ी कंबल के झांसे में अब हम नहीं फंसने वाले हैं। एक साड़ी और कंबल से हमें पाँच साल के लिए खरीदने आए हो? खैरियत चाहो तो अपनी दुकान उठाओ और नापो अपनी राह। इसलिए हमको लौटना पड़ा। रुकते तो हाथापाई हो जाती। चौबे साहब की आंखों में खून उतर आता, इससे पहले कि उन्होंने अपने आप को संयत कर लिया। कार्यकर्ताओं के सामने अपनी कमजोरी जाहिर करके उनका मनोबल नहीं गिराना चाहते थे। अतः कटाक्ष के स्वर में बोले, किसकी शह पर ये भिखमंगे नाच रहे हैं? जगंधर ने डरते हुए कहा, कक्का कोई राजा भैया नाम का मदारी है जो इन्हें नचा रहा है। कहते हैं वोट हमारा वहीं गिरेगा जहां राजा भैया कहेंगे। इस नए कांटे का नाम सुनकर चौबे जी अंदर ही अंदर डगमगा गए, लेकिन बाहर जोरदार ठहाका लगाकर बोले, ये नया खटमल कौन है? राघव ने कहा, इसकी पूरी जन्म कुंडली तो अभी नहीं मिली है, लेकिन इतना पता चला है कि अभी एक डेढ़ साल पहले ही यहाँ आया है। सवर्णों और व्यवस्था के खिलाफ इन जाहिलों के दिमाग में बारूद भर रहा है। सुना है विदेश से पढ़कर आया है। सबके चेहरों पर छाई मुर्दानगी को दूर करने के लिए चौबे जी ने हंसते हुए कहा, भाई इतना पढ़ा लिखा है तो दिल्ली बम्बई में जाकर नौकरी चाकरी करे। नौकरी नहीं मिल रही हो तो हमसे कहे, हम लगवा देंगे। यहाँ हमारे रहते नेतागिरी में अपना समय काहे गंवा रहा है? फिर धसका मार कर हंसने लगे। जगंधर ने कहा, यही गुंडी तो खुल नहीं रही है। हंसते हुए लेकिन आदेश के स्वर में कहा, जाओ उससे मिलो, समझाओ, ना समझे तो पकड़ कर लाओ, हम समझा देंगे। जाइए आप लोग अब अपना सब काम देखिए।
सबके जाने के बाद कमरे में सिर्फ चार लोग आगे की रणनीति बनाने के लिए रह गए। राघव ने लंबी सांस लेकर कहा, पापा, साधु राम के साथ उसकी खूब छनती है। उसके साथ हाथ मिलने का संदेशा भेजा था, पचास पेटियां और लेन देन की पेशकश भी की थी। थोड़ी अधीरता के चलते बात पूरी होने से पहले ही चौबे जी ने टोक दिया। क्या जवाब दिया? जेब से एक कागज का टुकड़ा निकालकर राघव ने कहा, साधु राम के हाथ ये पर्चा भेजा है, लिखा है, चौबे साहब, लालच और रिश्वत की बैसाखी हमने फेंक दी है, राजा भैया। सुनते ही अपनी दो चार प्रिय अभद्र गालियां देकर छत फोड़ ठहाका लगाकर बोले, बड़ा नौटंकी बाज है ससुरा। खैर, बड़े बड़े दिग्गज नौटंकी बाज देख लिए, ये किस खेत की मूली है। पास में बैठे उनके छोटे भाई जगदम्बा प्रसाद ने अब अपना मुंह खोला, दद्दा, उसे मूली समझने की भूल मत करियो, वो सुनामी लहर है। वो बस्तियों और झोपड़पट्टियों के बच्चों को पकड़ पकड़ कर स्कूल भेजता है, एनजीओ की मदद से उन्हें दवाइयाँ वगैरह मुहैया कराता है, रात में बैठकर खुद बच्चों को और बड़ों को पढ़ाता है, लोगों को उनके अधिकार समझा रहा है, हम सवर्णों के खिलाफ पिछड़ों, दलितों और हरिजनों को एक साथ ला रहा है। मुसलमान भी इसके काले जादू के झांसे में आ रहे हैं। एकाएक सबका मसीहा बन बैठा है। सबको इसने नारा दिया है, तोड़ो अपनी कारा तोड़ो। दूसरी तरफ टिकट न मिलने से भन्नाए हुकुम सिंह पार्टी के झंडे तले पार्टी की ही जड़ें खोदने की पुरजोर कोशिश कर रहे हैं। उनका समर्थक सवर्ण खेमा भी उनकी शह पर दूसरी तरफ सरक लेगा। खबर पक्की है, कल ही आपके प्रतिद्वंदी अजमेर सिंह से डील पक्की हो गई है। अब और संयम भगवती प्रसाद नहीं रख सके। स्वर को थोड़ा कठोर बनाकर बोले, और तुम लोग कुंभकर्ण की नींद से अब जागे हो? हमारे सांसद क्षेत्र की आंख कान तो आप ही लोग हैं, अब आप ही लोग इसकी काट बताएं। जगंदर ने ताल ठोक कर कहा, कक्का आज्ञा दो, कल का सूरज नहीं देख पाएगा। जगंधर के जोश पर पानी डालते हुए चौबे जी बोले, राजनीति आवेश से नहीं विवेक से की जाती है। मरकर तो सहानुभूति की सुनामी में सब कुछ वो बहा ही ले जाएगा। दिमाग से सोचो, पढ़ा लिखा है, जानता है कि झुग्गी झोपड़ी के वोटों के सहारे वो लोकसभा का चुनाव नहीं जीत सकता है, इसलिए खुद नहीं खड़ा हुआ। हाँ, अपने वोट दिलवाकर किसी भी पक्ष की को जीता जरूर सकता है। किंग मेकर बनने का मुकुट हम उसे पहनाएंगे। जाओ तुम लोग किसी तरह से साधु राम को शीशे में उतारो, उसी के जरिए हम राजा भैया की असली नस पकड़ेंगे। उधर राजा भैया एक एक कदम फूक फूक कर रख रहे थे, जानबूझकर अपने पत्ते नहीं खोल रहे थे। किसी को कानों कान खबर नहीं थी कि ऊंट किस करवट बैठेगा। वो बड़ी होशियारी के साथ चौबे जी के आसपास खौफ का जाल साधु राम की मार्फत फैला रहे थे। हुकुम सिंह के भीतरघात से सवर्णों के वोटों में संभावित सेंध और राजा भैया के कारण हाथ से छूटते दलित और पिछड़ों की वोट कनपटी पर लगी पिस्तौल के खौफ की तरह उन्हें मानसिक रूप से प्रताड़ित कर रहे थे।
आला कमान का उनकी जीत के प्रति अगाध विश्वास और स्वयं की प्रतिष्ठा वो दांव पर नहीं लगा सकते थे। अब करो या मरो की विकट समस्या सामने थी। वैसे भी हार को जीत में बदलना वो जानते थे। तीन दिन के अथक प्रयास के बाद राजा भैया से गुलनार होटल के कमरा नंबर पाँच के बंद कपाटों में मुलाकात हुई। जमकर सौदेबाजी हुई। दो घंटे बाद कमरे का दरवाज़ा खुला। विजयी मुस्कान के साथ राजा भैया झटके से बाहर निकले। पीछे पीछे रुमाल से पसीना पोंछते चौबे जी। स्याह रात के ग्यारह बजे गुलनार होटल के रूम नंबर पाँच में बैठी सुगंधा का शरीर आगामी एपिसोड की कल्पना मात्र से गिजगिजा उठा। राघव का एक एक शब्द पिघले गर्म शीशे की तरह उसके कानों को चीरने लगा। पापा ने तो हरामी के पिल्ले के सामने अपनी पूरी तिजोरी खोल कर रख दी। पार्टी में ऊंचे पद की पेशकश भी की, लेकिन वो कमीना नहीं माना। उसकी शर्त मानने के अतिरिक्त अब और कोई विकल्प नहीं बचा। पापा और पार्टी की प्रतिष्ठा बचाने के लिए तुम्हें एक रात के लिए उसके पास जाना ही पड़ेगा। सॉरी, ये काम तुम्हें करना पड़ेगा। वो भौचक्की सी खड़ी की खड़ी रह गई। काश धरती फट जाती और वो उसमें समा जाती। उसे विश्वास नहीं हो रहा था कि जो कुछ उसने कानों से सुना है वो उसके पिता तुल्य ससुर का फरमान है। फिर उससे ज़्यादा ताज्जुब उसे अपने पति राघव पर हुआ। कैसा निर्लज्ज पति है जो श्रवण कुमार बनकर बाप का घिनौना तुगलकी फरमान उसे सुना रहा था। प्रतिरोध के लिए पिता के सामने उसके होंठ नहीं हिले। पत्नी का गैर मर्द के हम बिस्तर हो जाने का आदेश सुनकर उसका गर्म खून लावा बनकर नहीं फूटा, बल्कि पानी बनकर जम गया। कितना कायर बिना रीढ़ का नपुंसक पुरुष निकला राघव। राघव के पैर पकड़ के कितना गिड़गिड़ाई थी, मुझे अपनी राजनीति का मोहरा मत बनाओ, दांव पर मत लगाओ, प्लीज़ मुझे बचा लो, चाहो तो मेरे प्राण ले लो। परंतु राघव का एक ही उत्तर था, कोई बहस नहीं, कोई फरियाद नहीं, पापा का हुक्म मानना ही पड़ेगा, ये हम सबकी मजबूरी है। हाँ ध्यान रहे, कोई बखेड़ा नहीं खड़ा होना चाहिए। सुगंधा को लगा जैसे वो गुलाब मंडी से खरीद कर लाई कोई चीज़ है जिसे किसी को भी इस्तेमाल करने को दिया जा सकता है। सारी बात सोचकर लज्जा, अपमान, आक्रोश और विक्षोभ से उसके माथे की नसें चटकने लगीं, नथुने फूलने लगे, दिमाग में उठक बैठक होने लगी। छी, ये राजनीति का कैसा विद्रूप खेल है जिसमें जीत के लिए बहू बेटी का सौदा होने लगा। बाहर पदचाप की आहट से उसकी सोच पर विराम लग गया। दरवाज़ा खुलने की आहट हुई। वो चौकन्नी होकर पलंग से उठकर दीवार की तरफ मुंह फेर कर खड़ी हो गई। लड़खड़ाते पैरों को सहारा देने के लिए कांपते हाथों से पलंग का सिरहाना थाम लिया।
आगंतुक ने कमरे में प्रवेश किया, दरवाजे का लॉक लगाया। सुगंधा के हाथ पैर और जोर जोर से कांपने लगे, सांस धौंकने की तरह चलने लगी, कलेजा मुंह को आ गया। हर पल वो अपने सर्वनाश की प्रतीक्षा करने लगी। आगंतुक आराम से सोफे पर बैठकर पानी पीने के बाद कुछ देर आंखें बंद किए बैठा रहा। फिर बड़े इत्मीनान से बोला, मेरा काम हो गया है, दरवाज़ा खोलकर तुम जा सकती हो। सुगंधा ने पलट कर देखा, मुंह से दबी चीख निकल पड़ी। राजा भैया का मुखौटा लगाए तुम हो चंदन? हाँ, मैं ही हूँ। तो तुम जानते थे कि मैं? बात बीच में काट कर तीखे व्यंग्य से बोला, हाँ, अच्छी तरह से जानता था कि मिस सुगंधा वाजपेयी ही मिसेज राघव चौबे हैं। फिर भी ऐसी घिनौनी शर्त? इसमें इतना नाराज होने की ज़रूरत नहीं है। सदियों से सवर्ण दो मुट्ठी अनाज के लिए हमारे घरों की औरतों के साथ यही शर्त रखते आए थे। कल उनका था, आज हमारा है। फर्क इतना है, उनके पास अनाज था, हमारे पास वोट हैं। सुगंधा रुलाई रोकते हुए बोली, नहीं जानती हूँ तुम ये सब क्यों कर रहे हो। तुम्हारे उच्च जातीय वाजपेयी खानदान का अहंकार तोड़ने के लिए, साथ ही उन्हें आईना दिखाने के लिए कि उनका चौबे खानदान का दामाद उनकी कन्या की रक्षा करने में कितना समर्थ है और घर में उसकी क्या औकात है। तुम भूल गई होगी कि उस दिन तुम्हारे पूज्य पिताजी ने हमारे साथ क्या किया था। वैसे बड़े लोगों की स्मृति थोड़ी कमज़ोर होती है। अपने तीखे शब्द बाणों की प्रतिक्रिया देखने के लिए उसने अपनी नज़रें सुगंधा के चेहरे पर टिका दी। सुगंधा कुछ भी नहीं भूली थी। सारा मंजर जब तब उसकी आंखों के सामने नाचता रहता था। कड़वी यादों के जख्म कुछ ज़्यादा गहरे होते हैं, जो ज़िंदगी ढंग से जीने नहीं देते हैं। फिर भी उसने बड़ी मशक्क़त के साथ कटु स्मृतियों के साथ समझौता किया था। उन्हें विस्मृति के कब्रिस्तान में दफन करके सन्नाटे को पहरे पर बिठा दिया था। वैसे भी मन की बात किससे यहाँ करती? उसकी एक हमराज सुनंदा थी, वो भी कितनी दूर चली गई थी। उसे अच्छी तरह याद है कि चंदन ऑस्ट्रेलिया से एमबीए करके लौटा था। बेंगलोर में उसे अच्छी कंपनी में नौकरी मिल गई थी। घर में खुशी का माहौल था। गणेशी काका और काकी बारंबार वाजपेयी जी के प्रति अपनी कृतज्ञता ज्ञापन करते नहीं थकते थे। माई बाप, आपकी दया से हमारे चंदन को इतनी बड़ी नौकरी मिली है। चंदन भी ढेरों देशी विदेशी उपहारों के साथ लौटा था। सुगंधा से एकांत में पूछा था, अब तुम्हारा क्या इरादा है? सुगंधा ने भी शर्मा कर कहा था, मैं तो कब से तुम्हारी राह देख रही हूँ। वाजपेयी जी भी बहुत प्रसन्न थे। गदगद होकर आशीर्वादों की बारिश करते हुए बोले, अब तुम्हारा ब्याह भी किसी योग्य लड़की से हो जाए तो हमारी जिम्मेदारी पूरी हो जाए। खूब ठाट बाट से अपने चंदन का ब्याह करेंगे। चंदन शर्मा गया था। फिर बड़े प्यार से पूछा था, तुम्हारी पसंद की कोई लड़की हो तो बता देना, नहीं तो हम अपनी पसंद के लिए आएंगे।
सुगंधा बरामदे में खड़ी सब सुन रही थी। चंदन ने उसकी तरफ देखकर हिम्मत से धीरे से सुगंधा का नाम ले लिया। बस फिर क्या था, जोरदार विस्फोट हुआ। एक झन्नाटेदार थप्पड़ चंदन के गाल पर पड़ा। वाजपेयी जी जोर से दहाड़े, मेरे टुकड़ों पर पड़ने वाले नीच, नमक हराम, सुअर, काछी की औलाद, तेरी ये जरूरत कि तू वाजपेयी खानदान का दामाद बनने का ख्वाब देखे? अरे कोई है, ले जाओ इस कमीने एहसान फरामोश को, बता दो अच्छी तरह इसकी जात और औकात। सुगंधा कुछ कहना चाहती थी, लेकिन होंठ फड़फड़ा कर रह गए। उस दिन के थप्पड़ की तपिश गालों पर आज भी महसूस करता हुआ चंदन अंतर्मन में जमी सारी कड़वाहट को बाहर उगलता हुआ बोला, मैं भूल गया था कि शूद्रों को उनकी जात और औकात बताना वर्ण व्यवस्था का पहला कर्तव्य और अधिकार है। कहने को समय जरूर बदला है, लेकिन मानसिकता वही है। बराबरी देने की जालसाजी जरूर रची जाती है, स्वांग भी खूब किए जाते हैं। विश्वास ना हो तो खुद देख लो। तुम्हारे पिता गांव से माई बापू को बहला फुसला कर क्यों लाए थे? अपमानित सुगंधा ने कहा, तुम सब पढ़ लिख कर आदमी बन सको। घृणा से मुंह बिचकाकर चंदन ने कहा, बिल्कुल झूठ, वो अपने स्वार्थ के लिए आए थे। शहर में उन्हें ईमानदार और विश्वासी चौबीस घंटा का नौकर नौकरानी चाहिए था। माई बापू को खूब ऊंचे ऊंचे सपने दिखाए, कहीं भाग ना जाएं, इसलिए रिश्तों की बेड़ियां पहना दी। आते जाते लोगों के सामने कैसे एक ही राग अलापते थे, गणेशी हमारे बड़े भाई हैं और ये हमारी भौजाई। अरे इनकी मर्जी के बिना तो एक पत्ता भी नहीं हिल सकता हमारे घर में। लेकिन उनके घर की रसोई में उनकी इस भौजाई का प्रवेश कभी किसी ने नहीं देखा। हमेशा चार गज की दूरी रही। और मेरे लिए क्या कहते थे, ये चंदन तो मेरा बड़ा बेटा है, इसे खूब बड़ा अफसर बनाएंगे। सुगंधा ने बीच में टोका, इसमें गलत क्या कहा था? तुम्हें पढ़ने लिखने की सारी सुविधाएं जगदीश भैया की तरह ही दी। हम सब एक ही स्कूल कॉलेज जाते थे, तुमको विदेश भेजा। चोट खाए नाक की तरह तड़फ करो बोला, मैं विदेश अपनी मेहनत और प्रतिभा के बल पर गया। सुगंधा आज चंदन को इस धृष्टता के लिए माफ़ नहीं करना चाहती थी। उसने उसे आईना दिखाते हुए कहा, तुम्हारी प्रतिभा से तुम्हारा परिचय किसने कराया? अगर पापा तुम सबको शहर ना लाते तो तुम भी गांव में माई बापू की तरह। आगे बोलने में उसे संकोच और तकलीफ हुई। वो मौन साध गई। अच्छा चलो मान लेता हूँ वाजपेयी साहब का एहसान, लेकिन उसकी कीमत भी उन्होंने खूब वसूली। याद है उस दिन क्या हुआ था? एक पल में बापू की नमक हलाली नमक हरामी बन गई। उनकी वर्षों की वफादारी, फरमाबरदारी, हाड़ तोड़ मेहनत और सेवा का सिला उन्हें चोरी के जुर्म में फंसा कर जेल के सलाखों के पीछे पहुंचा कर दिया।
इस बात से अनभिज्ञ सुगंधा ने हैरत से कहा, काका के साथ ऐसे बर्ताव की जानकारी मुझे नहीं। बीच में बात काटकर व्यंग्य से वो बोला, जानकारी होती तो तुम क्या करती? उस दिन भी तो बरामदे में मौन खड़ी सब तमाशा देख सुन रही थी। प्रतिकार का एक शब्द भी मुंह से नहीं निकला था। मैं पूछता हूँ कि क्या मेरा प्रेम एक तरफा था? उसमें तुम्हारी इच्छा, सहमति और सहभागिता नहीं थी? सुगंधा किसी भी हालत में प्रेम को नकार नहीं सकती थी। ना कहना बेईमानी होगी। उसने प्रेम किया था और बड़ी शिद्दत से किया था। बचपन में एक दूसरे के साथ लुका छिपी का खेल खेलते, निमकौड़ी बीनते, एक एक आम और जामुन के लिए लड़ते झगड़ते और किशोरावस्था में एक साथ स्कूल आते जाते कब वो चंदन के इतने करीब आ गई कि उसे पता ही नहीं चला। वो तो सुनंदा ने उसे एहसास कराया, तू हर बात में चंदन चंदन क्यों करती है? कहीं तू चंदन से। उसने सुनंदा से कुछ नहीं कहा था, पर उसे महसूस हुआ कि उसके चारों तरफ सिर्फ और सिर्फ चंदन का वजूद है। उसके दिल की दुनिया चंदन के नाम से धड़कती है। तब अल्हड़पन में उसे ऊंच नीच जात पात की कोई दीवार सामने नजर नहीं आई। सामाजिक ताने बाने में उलझा जातीय समीकरण स्वप्न देखने वाली दृष्टि से ओझल रहा। कभी इस तरह दिमाग ही नहीं गया कि काकी रसोई का काम क्यों नहीं करती। आरंभ से ही उसने अपने घर में खाना बनाने के लिए महाराजन और चौका बर्तन के लिए कहारन मौसी को देखा था। शेष घर के काम काकी करती थी। सबके काम के दायरे अलग अलग बटे थे। सारी व्यवस्था चकाचक थी। चंदन तो परिवार के सदस्य की तरह माना जाता था। होने और माने जाने का फर्क उसकी नादान उम्र समझ नहीं पाई। चंदन ने कभी अपनी भावनाओं को शब्द नहीं दिए। पहला कदम सुगंधा ने ही उठाया था। सुगंधा को हर सिंगार के फूल बहुत पसंद हैं, ये जानकर चंदन उसके लिए फूल लाया था। फूलों को अंजलि में लेकर उसने ही कहा था, इन फूलों की सुगंध की तरह मैं सारी ज़िंदगी तुम्हारे साथ महकना चाहती हूँ। फिर तो कागज़ के टुकड़े पर चंदन ने भी अपनी सहमति दे दी थी। सुगंधा के बिना चंदन का क्या अस्तित्व? दुनियादारी से बेखबर अपने आप में खोए दोनों प्रेम की जादुई दुनिया में विचरते रहे। उस दिन चंदन के मुंह से सुगंधा का नाम सुनकर चंदन चंदन करने वाले उसके पापा ऐसे हिंसक हो उठेंगे, ऐसा उसने सपने में भी नहीं सोचा था। एक क्षण के लिए तो वो संज्ञा शून्य हो गई कि ये हो क्या गया। ऐसी परिस्थिति में एडवोकेट वाजपेयी के सामने प्रतिरोध करने की हिम्मत वो कहाँ से लाती। वैसे भी सामान्य स्थिति में वो अपने पापा के सामने डरी, सहमी और संकुचित ही रहती थी। वही क्या, घर के सभी सदस्य एडवोकेट सतयुगी नारायण वाजपेयी के प्रभामंडल से अतिक्रांत थे। पढ़ाई में प्रथम आने के कारण चंदन ही उनका मुंह लगा था।
सब कुछ सोचकर सुगंधा ने अपनी सफाई दी। ये सच है कि अपनी ज़िंदगी में तुम्हें शामिल करने और साथ रहने के सपने देखने की पहल मैंने ही की थी, लेकिन छोटे शहर की कस्बाई संस्कृत में पली और संस्कारों में जकड़ी मुझमें इतनी हिम्मत कहाँ थी जो उसी समय तुम्हारा हाथ पकड़कर दहलीज पार कर जाती। पर थोड़ी देर बाद तुम्हारे साथ रहने की हिम्मत मैंने जुटा ली थी। कई बार तुम्हें फ़ोन किया पर लगातार स्विच ऑफ आ रहा था। उपहास के स्वर में कड़ुहाट घोलते हुए चंदन बोला, मेरी औकात बताने वालों ने मेरे हाथ पैर तोड़ने के साथ मेरा मोबाइल भी तोड़ दिया था। सुगंधा बोली, मैंने रामकली के मार्फत सुनंदा को एक खत भेजा था तुम्हें देने के लिए, जिसमें ऑनलाइन रिजर्वेशन, ट्रेन, दिन, तारीख, समय आदि लिखकर भेजा था। तुम्हें ईमेल भी किया। सबसे दूर एक नई दुनिया बसाने के इरादे से किस विश्वास के साथ मुश्किल हालात में बैग लेकर स्टेशन पहुंची थी, तुम क्या जानो। दहशत के साय में कंपार्टमेंट के सामने खड़ी परेशान नज़रों से चारों तरफ तुम्हें खोज रही थी। फ़ोन पर फ़ोन किए, ट्रेन चल पड़ी, विश्वास टूटा, हताश कदम छोड़े हुए घर की तरफ लौटने को विवश हुए। घर के सामने खून पी जाने वाले अंदाज में पापा की जलती आंखों से सामना हुआ। उसके बाद फूलों सी नाजुक छुई मुई कही जाने वाली सुगंधा को किस यातना के दौर से गुजरना पड़ा, सब तुम्हारी कल्पना से परे था। फिर वर मिलने तक एक कमरे में बंधक की यातना मेरे अपनों ने दी। चंदन ने सफाई दी अपनी। सुनंदा ने मुझे कोई खत नहीं दिया, लैपटॉप और मेरा सूटकेस तो वहीं छूट गया था। कुछ देर तक दोनों के बीच मौन पसरा रहा। शायद दोनों अतीत के गुमराहों में भटक रहे थे। मौन को सुगंधा ने तोड़ा। चलो, खत तुम तक नहीं पहुंचा। परिवार, समाज अथवा नियति किसी को भी दोष दे दो जिसके कारण हमारे प्यार को मंजिल नहीं मिल सकी, लेकिन हमारा मासूम प्यार मेरी स्मृति मंजूषा में हमेशा महकता रहा। कभी सोचा नहीं था कि हम ऐसे हालात में मिलेंगे जब तुम अपनी सौदेबाजी से हमारे प्यार को लहूलुहान करके कलंकित कर दोगे। चौंक कर चंदन ने कहा, पर मैंने तो तुम्हारी पवित्रता को खंडित नहीं किया। अपने छलकते आंसुओं को छिपाने की पुरजोर कोशिश करती हुई सुगंधा ने कहा, इस पर कौन विश्वास करेगा कि आपने मुझे छुआ तक नहीं है? अरे, जिस समाज ने अग्नि परीक्षा के बाद भी सीता की पवित्रता पर विश्वास नहीं किया था, वो मुझे क्या क्षमादान देगा? इस बंद कमरे में मेरे साथ क्या क्या हुआ होगा, ये दाग मेरे आंचल में लग चुका है। मैं सबके लिए झूठी और भ्रष्ट हो चुकी हूँ। औरों की बात छोड़ भी दूँ, परंतु पर पुरुष अंकशायनी समझकर राघव की जिस्म भेदती नज़रों को अपनी पवित्रता का प्रमाण कहाँ से जुटाऊंगी? क्या मेरे और राघव के बीच वैवाहिक जीवन सामान्य हो पाएंगे?
अथवा इस घृणित सौदेबाजी के लिए मैं राघव को माफ़ कर पाऊंगी? मायके में तो पहले ही घर से भागी लड़की का खिताब पाकर सबकी नज़रों में गिर चुकी थी। रहा सहा ससुराल, वो तुम्हारे प्रतिशोध की ज्वाला में भस्म हो गया है। बहुत संभव है कल का सूरज ही न देख पाऊँ। वापस लौटी झूठी बहू को ठिकाने लगाने की साजिश चौबे परिवार रच चुका होगा। बोलते बोलते सुगंधा का गला सूख गया। चंदन अवाक उसे सुनता रहा। सुगंधा ने आगे बढ़कर एक गिलास पानी गटागट पिया और हंसकर कहा, चलो सवर्णों, खासकर वाजपेयी जी का अहंकार तोड़ने का सुख और संतोष मिल गया। तुम अपनी इस जीत को खूब गा बजाकर सेलिब्रेट करो कि चौबे खानदान की बहू को तुम अपनी भोग्या बनाने में सफल हो गए। तुम्हें ना ही उसके साथ जोर जबरदस्ती करनी पड़ी और ना ही अपहरण। स्वयं अपने कदमों से चलकर तुम्हारे पास आई। चंदन, तुमने झूठ कहा कि समय बदला है। हम स्त्रियों के लिए समय वहीं ठहरा हुआ है, क्योंकि तुम पुरुषों की मानसिकता नहीं बदली है। हर युग में पुरुष अपने प्रतिशोध की लड़ाई में स्त्री को ही अपना हथियार क्यों बनाता चला आ रहा है, चाहे वो किसी जाति या उम्र का हो। तुम ही देख लो, तुम्हारे इस प्रतिशोध की ज्वाला में कौन जला, किसकी आहुति दी गई, चौबे जी की जीत की कीमत कौन चुका रहा है? बोलते बोलते सुगंधा हाँफने लगी। टूटी और बिखरी सुगंधा के चेहरे पर पीड़ा का थमा सागर देखकर चंदन विगलित हो उठा। सुगंधा जातीय अपमान, तिरस्कार और गैर बराबरी की खाइयों को पार करने की पीड़ा से खुद और अपने समाज को मुक्ति दिलाना चाहता था। सुगंधा क्रोध से और तिलमिला उठी, व्यंग्य से बोली, मेरी इज्जत को तार तार करके तुमने अपने समुदाय को किस पीड़ा से मुक्ति दिला दी, मैं भी जरा सुनूं। अरे तुमने तो अपने व्यक्तिगत प्रतिशोध के लिए उनका इस्तेमाल किया है, उन्हें छला है। कल तक सवर्णों के खिलाफ झंडा उठाए घूम रहे थे, उनके लिए बारूद उगल रहे थे। तुम्हारी शह पर वो क्या कह रहे थे? चौबे जी की साड़ियाँ और कंबल के झांसे में हम नहीं फंसने वाले हैं। अब अपने समुदाय से क्या कहोगे? रातों रात चौबे जी का कायाकल्प हो गया है, वो तुम्हारे मसीहा बन गए हैं। उनकी पार्टी ही तुम्हारी कारा तोड़ेगी, वोट उन्हीं को डालना। समझा पाओगे उन्हें? काबिले तारीफ है तुम्हारा दोगलापन। तुम किसी के सगे नहीं हो। दलित और वंचित तुम्हारी प्राथमिकता है ही नहीं, सिर्फ पांव रखने की सीढ़ी थे। उफ, तुम ये सब कैसे कर पाए? खैर, तुमने मुझे जीते जी ऐसा जलाया कि मैं ना कोयला भई न राख। धिक्कार है तुम्हें। कहकर उछलने को उद्यत हुई। सुगंधा की बात का उसके पास कोई उचित समाधान नहीं था। फिर भी रास्ता रोक कर कहा, मैं प्रतिहिंसा की ज्वाला में यह सब सोच नहीं पाया। मैं तुम्हारा गुनहगार हूँ, भूल सुधार कर लेता हूँ। चलो हमारे साथ एक नई ज़िंदगी शुरू करते हैं।
सुगंधा ने पलट कर चंदन की आंखों में आंखें डालकर कहा, लेकिन मैं तैयार नहीं हूँ। मैंने चंदन से प्रेम बिना किसी शर्त के किया था, सौदेबाज राजा भैया से नहीं। राघव और तुम एक ही थाली के चट्टे बट्टे हो, अवसरवादी हो। दोनों ने अपने फ़ायदे के लिए मेरा इस्तेमाल किया। एक ने वोट बैंक के लिए मुझे बेचा और दूसरे ने लपक कर अपना वोट बैंक देकर मुझे खरीद लिया। मुझे ना तुम्हारी दया की भीख चाहिए और ना राघव के लिए वापस लौटी हुई औरत बनूंगी। तीसरा विकल्प तलाश लूँगी, कहकर वो तेज़ी से बाहर निकल गई। आप सुन रहे थे डॉक्टर कृष्णलता सिंह जी की लिखी हुई कहानी वापस लौटी हुई औरत। स्त्री अब पुरुषों की बिसात का मोहरा नहीं बनेगी, वो सशक्त है, आत्मनिर्भर होने के काबिल है। ये कहानी सुनने के बाद आपके मन में भी यही भावनाएं आई होंगी। उम्मीद है कहानी आपको बहुत बहुत पसंद आई होगी। कल फिर मिलेंगे। हिंदी की श्रेष्ठ कहानियाँ सुनते रहने के लिए मेरे चैनल्स को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। लाइक और शेयर भी ज़रूर करिएगा। हार्दिक धन्यवाद।